नमस्कार मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल Vaibhava1। आपसे आग्रह और निवेदन है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे इस चैनल पर हर दिन मेरे नए उपाय के वीडियोस डाले जाते हैं। उनके टाइमली अपडेट के लिए घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय या शास्त्रीय जानकारी आपसे छूट ना जाए। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूं वैभव नाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Vaibhava1। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 28 जुलाई के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2077 मास चल रहा है श्रावण का, तिथि शुक्ल पक्ष की नवमी की तिथि है, मंगलवार का दिन है, नक्षत्र है स्वाति, योग है शुभ और करण है बालव। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए अगर आज की तिथि में आपने अपने जीवन की समस्याओं से मुख मोड़ा तो आने वाले समय में वह समस्याएं बहुत विकराल, बहुत गंभीर हो सकती हैं। तो आज ही आपको उनका समाधान ढूंढना चाहिए। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए महामृत्युंजय मंत्र का 108 बार जाप करें और गरीब व्यक्ति का अनादर अपमान करने से आप बचें। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार या पत्नी से चले आ रहे पुराने वाद विवाद को आज आपको हल करना चाहिए। मित्रों के बीच चली आ रही गलतफहमियां भी आज समाप्त होने की ओर बढ़ सकती हैं। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए देवी दुर्गा की आपको पूजा आराधना करनी चाहिए। अपने उत्साह में कमी ना आने दें। <clears throat> मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए, व्यापारियों के लिए यह समय अच्छा कहा जा सकता है। आपकी आर्थिक स्थिति ठीक रहेगी। राम रक्षा स्त्रोत का पाठ करें और धन का व्यय करने से आज आप बचें। कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए आज का दिन आपके लिए बहुत ही विशेष है। भूमि संबंधी कार्य में आप रुचि लेंगे, उसमें आपको फायदा भी मिल सकता है। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का 108 बार जाप करें और बहुत तेज गति में वाहन का प्रयोग करने से आप बचिए। सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए आज की परिस्थिति आपके लिए पिता से कुछ वाद विवाद, कुछ विरोध की स्थिति और वाहन दुर्घटना के संकेत लेकर के आती है। तो बहुत सावधानी रखिए, झगड़े को अपनी समझदारी से बचाइए, पिता का आदर करिए। आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ करना आज आपके लिए कल्याणकारी रहेगा। काम में ज़्यादा उत्सुकता, ज़्यादा जल्दीबाजी आप न दिखाएं। कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए काम को नज़रअंदाज करने पर आपकी समस्या बढ़ सकती है। यदि आज की तिथि में आप अपने जन्म स्थान के आसपास स्थानांतरण या भ्रमण का प्रयास कर रहे हैं तो आपको थोड़ी उसमें असफलता या निराशा प्राप्त होगी। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए गणेश गायत्री मंत्र का 108 बार जाप करें और खराब स्वास्थ्य को आप नज़रअंदाज बिल्कुल न करें। तुला राशि। तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए आर्थिक साधन के लिए किसी की मदद आज आपको लेनी पड़ सकती है, परंतु आजीविका के क्षेत्रों में या बाहर के व्यावसायिक रिश्तों में आपको आर्थिक सहायता स्वतः ही प्राप्त हो सकती है। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए लक्ष्मी चालीसा का पाठ करें और कार्य की रुकावट से, व्यवधान से आप बिल्कुल भी दुखी न हो।
वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए दाम्पत्य जीवन सुखमय होगा। मित्रों और अपने साथी का पूरा पूरा सहयोग आपको प्राप्त होने वाला है। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए हनुमान चालीसा का पाठ करें और निवेश के लिए जल्दीबाजी मत दिखाइए, क्योंकि इन्वेस्टमेंट के लिहाज से ये समय आपके हित में नहीं है। धनुराशि। धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए आपका पराक्रम बढ़ने के कारण आप अपने कार्यक्षेत्र में आज सब काम बहुत आसानी से कर पाएंगे। राम रक्षा स्त्रोत का पाठ करें और कार्य में अवरोध से आप मन को निराश बिल्कुल न करें। मकर राशि। मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए कुछ मानसिक चिंताएं आज आपके ऊपर प्रभावी हो सकती हैं। आजीविका के क्षेत्र को लेकर के आज आप थोड़ा सा परेशान और चिंतित हो सकते हैं। शिव गायत्री मंत्र का 108 बार जाप करें और किसी भी व्यक्ति के बारे में पहले से कोई धारणा बना करके आप न रखें। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार के पुराने मामलों में विवाद की स्थिति बनी रह सकती, जिसके शीघ्र के शीघ्र में सुलझने की कोई स्थिति नहीं दिखाई देती। गणेश गायत्री मंत्र का 108 बार जाप करना और रुपए पैसे के लेन देन में आज आपको सचेत रहना चाहिए। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए अचानक धन प्राप्ति के योग बनेंगे। दिन आज आपके लिए बहुत ही शुभ दिखता है। कनक धारा स्त्रोत का तीन पाठ करें और मन की चंचलता को अगर आप नियंत्रित करें तो आपको फायदा अवश्य मिलेगा। तो दोस्तों ये तो बात रही आज के बारह राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कालसर्प दोष के तेरह लक्षण और ग्यारह उपाय, जिनसे आपको कालसर्प योग अगर आपकी कुंडली में बन रहा है तो उससे मुक्ति का ये बहुत ही सरल उपाय और मंत्र है, जिनका प्रयोग करके आप कालसर्प दोष के कष्ट से, व्याधि से मुक्ति सदैव के लिए प्राप्त कर सकते हैं। जिन व्यक्तियों की जन्मपत्रिका में कालसर्प दोष हो या जिनके हाथ से जाने अनजाने सर्प की हत्या हुई हो, उनके जीवन में बहुत अधिक उतार चढ़ाव आते हैं। यदि जन्मपत्रिका नहीं हो तो जीवन में अगर कुछ विशेष लक्षण आपको अपने जीवन में मिलते हैं, वो लक्षण मैं आपको बताऊंगा। अगर इनमें से कोई भी एक लक्षण आपको अपने जीवन में समझ में आता है तो समझ लीजिए कि आप कालसर्प दोष से पीड़ित हैं और आपको लग करके फिर उससे मुक्ति का उपाय करना चाहिए। तो सबसे पहला क्या लक्षण है? मेहनत का पूर्ण फल प्राप्त न होना, व्यापार व्यवसाय में बार बार हानि होना। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो पूरा बिजनेस सेट करते हैं, दो तीन साल अच्छा चलता है, बिजनेस लुट पिट जाता है, फिर उनको ज़ीरो से शुरू करना पड़ता है, फिर कोई नया बिजनेस लगाते हैं, फिर करते हैं, तीन चार साल पाँच साल अच्छा चलता है, फिर वो एकदम बर्बाद हो जाते हैं। तो ये कालसर्प योग का ही लक्षण होता है। अपने लोगों के द्वारा, अपने दोस्त मित्र रिश्तेदारों के द्वारा आपको ठगा जाना, चीट किया जाना, ये भी उसका लक्षण होता है। अकारण जो है अपयश मिलना, कोई सामाजिक कलंक लगना, कलंकित होना जो है वो भी काल सर्प दोष का लक्षण होता है। संतान ना होना या फिर संतान होने पर संतान अकर्मण्य होना, संतान की कोई उन्नति ना होना।
विवाह ना हो पाना या वैवाहिक जीवन बहुत दुखी, बहुत अस्त व्यस्त रहना, स्वास्थ्य सदैव खराब रहना, सदैव बीमार रहना, बार बार चोट और दुर्घटनाओं का होना, अच्छे किए गए कार्यों का यश भी आपको ना मिले, दूसरों को मिल जाए, तो ये लक्षण भी कालसर्प दोष के ही हमारे शास्त्रों में बताए गए हैं। बार बार बुरे सपने आना और नाग नागिन का सपने में बार बार दिखना। कई बार लोगों का कहना होता है कि हमारे घर में प्रवेश करता हुआ सांप दिखा। कई बार कहते हैं कि हम सपने नींद में उठे और टॉयलेट जा रहे थे तो ऐसा लगा कि वहाँ सांप बैठा था, लाइट जला के देखा तो कुछ नहीं था। हमें भ्रम होता है बार बार कि सांप है घर में। <clears throat> कुछ लोग कहते हैं कि हमने सफ़ेद सांप को हमें दौड़ाते हुए देखा और वो ज़मीन पर फन पटकते हुए हमारे पीछे भाग रहा था। तो इस तरीके के कोई भी लक्षण हो सकते हैं, वो कालसर्प दोष के ही लक्षण होते हैं। काली महिला, काली स्त्री जो बहुत भयावह हो, देखने में जिसको डर लग जाए, या फिर विधवा को रोते हुए देखना, बार बार ऐसे लोग आपको सपने में दिखें, प्रत्यक्ष जीवन में ऐसे लोग आपको दिख जाएं। मृत व्यक्ति स्वप्न में आपसे आकर के कुछ मांगे, बारात का दिखना, जल में डूबते हुए किसी को मरते हुए देखना, किसी का मुंडन कराते हुए, बाल उतरवाते हुए, छिलवाते हुए देखना, किसी व्यक्ति को सपने में अंगहीन देखना, उसका कोई अंग नहीं है ऐसा देखना, ये सब सारे जो हैं कालसर्प दोष के लक्षण हैं। महिलाओं को गर्भपात हो जाना, एबॉर्शन अपने से या मिसकैरेज हो जाना या संतान होकर के जीवित ना रहना आदि लक्षण में से अगर कोई भी एक लक्षण आपके जीवन में है तो आप समझ जाइए कि कालसर्प दोष के ये प्रभाव हैं और उससे आपको मुक्ति का फिर आपको उपाय ज़रूर आपको करना चाहिए। तो नागपंचमी के दिन किए जाने वाले कुछ उपायों को करने से कालसर्प दोष जो है वह शांत होता है। तो वो उपाय आप क्या कर सकते हैं समझ लीजिए। अभी एक दो एपिसोड पहले भी हम लोगों ने बताया था और पिछले तेरह चौदह साल से टीवी चैनल पर, यूट्यूब चैनल पर हम लोग बताते आ रहे हैं। वो सारे वीडियोज़ यहाँ पड़े हुए हैं, अलग अलग उपाय के वीडियोज़ हैं, कुछ उपाय यहाँ हैं, कुछ उपाय पिछले वीडियोज़ में, तो उन सबको आप देख करके लाभ ले सकते हैं। नाग नागिन का चांदी का जोड़ा बनवा करके पूजा करके आप शिवलिंग पर भी समर्पित कर सकते हैं और अगर घर के आसपास कोई शिवलिंग नहीं है तो किसी जलाशय में, नदी वगैरह में भी आप उसको प्रवाहित कर सकते हैं। नारियल पर ऐसा ही जोड़ा बना करके मौली से लपेट करके उसको आपको जल में प्रवाहित करना चाहिए। सपेरे से नाग या जोड़ा जो है, नाग का जोड़ा पैसे ले करके उसको आपको जंगल में स्वतंत्र करना चाहिए। किसी ऐसे शिव मंदिर में जहाँ शिवजी पर नाग नहीं हो, शिवजी पर नाग का आभूषण ना हो, चांदी का, पीतल का, तांबे का, अगर किसी भी तरीके का ना हो तो वहाँ उनके साइज़ का, शिवलिंग के साइज़ का नाग का आभूषण खरीद करके उसकी प्राण प्रतिष्ठा करके शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना, चढ़ा देना, वो आपको बहुत अच्छा फ़ायदा देगा। इससे आपको कष्टों से मुक्ति मिलेगी।
चंदन की लकड़ी के बने हुए सात मौली प्रत्येक बुधवार या शनिवार को शिव मंदिर में आपको चढ़ाना चाहिए। शिव जी को चंदन या चंदन के इत्र चढ़ाएं तथा नित्य स्वयं आपको चंदन का इत्र प्रयोग करना चाहिए। इससे भी काल सर्प दोष में मुक्ति मिलती है। नागपंचमी को शिव मंदिर की सफाई, मरम्मत या पुताई अगर आप करवाते हैं अपने पैसों से तो आपको बहुत अच्छा फ़ायदा मिलता है। नागपंचमी पर नागेंद्र हाराय ओम नमः शिवाय मंत्र का 108 बार जाप आपको या अपने सामर्थ्य के अनुसार जाप करके हवन आदि कराना चाहिए, इससे आपको फ़ायदा अवश्य मिलता है। अभी इसके पहले जो है मैंने आपको सर्प गायत्री बताया, शिव गायत्री मंत्र बताया, उन मंत्रों का प्रयोग करके भी आप काल सर्प दोषों से मुक्ति पा सकते हैं। तो <clears throat> ओम नाग देवताय नमः एक मंत्र तो ये है, और दूसरा सर्प गायत्री है, ओम नवकुल नागाय विद्महे विषदंताय धीमहि तन्नो सर्पः प्रचोदयात्, इसका आप प्रयोग कर सकते हैं। भगवान शिव को विजया यानी भांग, अर्क पुष्प, धतूरे का पुष्प, फल चढ़ाएं और दूध से उनका रुद्राभिषेक करें तो आपको काल सर्प दोष में लाभ मिलता है। अपने वजन के बराबर कोयला अगर आप बहते हुए जल में प्रवाहित करते हैं तो भी आपको फ़ायदा मिलता है। और गोमूत्र से लगातार नित्य कुछ दिन तक अगर आप दांत साफ करते हैं तो काल सर्प दोष से इसमें भी मुक्ति मिल जाती है। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि शास्त्रीय जानकारियां, ज्ञान की बातें आपको मेरे यूट्यूब चैनल से जो प्राप्त होती हैं वो निश्चित ही पसंद आती होंगी। आप सभी से बार बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल Vaibhava1।
हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के टाइमली अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे कोई भी वीडियो या आवश्यक जानकारी आपसे मिस ना हो पाए। धन्यवाद। मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूँ, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।